नमस्कार दोस्तों, मैं भारत भूषण JCB computer पर आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप इस ic को कैसे चेक कर सकते हो जो हमारी पावर ic है। अगर ये ख़राब होती है तो अगर आप transistor डालते हो दोबारा से तो आपके transistor हैं तुरंत ही ख़राब हो जाते हैं। इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा आप इसको किस तरह से चेक कर सकते हो। सबसे पहले तो आपने इसको बोर्ड से बाहर निकाल लेना और अपनी पावर सप्लाई को भी बाहर निकाल लेना है और उसके बाद पावर सप्लाई को आपने इसके साथ कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। और आपने जो ऑन ऑफ वाला पैनल है वो भी इसके साथ कनेक्ट कर देना है, कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना फ्रेंड्स। और उसके बाद आपने इसको ऑन करना है, ये ऑन हो जाएगा इस तरह से। और रेड लाइट है वो ब्लिंकिंग करना स्टार्ट कर देंगी क्योंकि हमने इसके साथ है मोटर है और सेंसर है वो कनेक्ट नहीं कर रखे हैं, हमारा हेड भी कनेक्ट नहीं है, बस ये चेकिंग के लिए हमने ऑन किया है। और उसके बाद का जो काम है मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। आपने पावर सप्लाई चेक करनी है, बताता हूँ पावर सप्लाई आपने कहाँ पर चेक करनी है। हमें इस transistor पर पावर सप्लाई चेक करनी है, जो ये वाला transistor होता हमारा। तो सबसे पहले हम, हम एक प्लेट तो हमारे जो मल्टीमीटर की यहाँ पर रख लेंगे और दूसरी यहाँ पर रखेंगे। जो ये वोल्टेज मिल रही है ये नहीं मिलनी चाहिए। यहाँ पर वन पॉइंट कुछ वोल्ट हो सकती है या टू पॉइंट कुछ हो सकती है। अगर इससे ज़्यादा वोल्ट मिल रही है आपको transistor निकालने के बाद, आप देख सकते हो मैंने इस बोर्ड के transistor हैं निकाल रखे हैं, आपने भी transistor निकाल लेने हैं और उसके बाद ही आपने यहाँ पर वोल्टेज चेक करनी है, क्योंकि ये पीछे से सप्लाई दे रही है इसलिए ये ic खराब है, काम नहीं कर रही है। जो आपके transistor हैं तुरंत ही लगाते ही खराब हो जाएंगे, इसलिए आपने यहाँ पर वोल्टेज चेक कर लेनी है। अगर आपको यहाँ पर वोल्टेज मिल जाती है तो आपने ic को चेंज हंड्रेड परसेंट कर देना है। और इसी तरह आप यहीं पर भी चेक करोगे, ये देखिए यहाँ पर नहीं मिल रही है, वहां पर भी आपने इसी तरह से वोल्टेज नहीं मिलनी चाहिए। आप देख सकते हो यहाँ पर वोल्टेज मिल रही है फ्रेंड्स, ये देखिए इकतालीस पॉइंट चार वोल्ट मिल रही है। इसका मतलब हमारी ic है खराब है, ये transistor को काम नहीं करने देगी। तो आपने इस ic को चेंज करना है और उसके बाद ही transistor को चेंज करना है। अब मैं आपको दूसरा बोर्ड लगा के दिखा रहा हूँ। इसकी ic भी ठीक है और इसके transistor भी मैंने चेंज कर दिए हैं।
ये ऑन हो गया फ्रेंड्स। अब मैं आपको यहाँ पर पावर सप्लाई चेक करके दिखाता हूँ। ये बड़ी सावधानी से आपने करना है, अगर ये इधर उधर हो गए तो आपके transistor खराब हो जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जीरो वोल्ट दिखा रहा है। इसी तरह हम दूसरे पर चेक करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर भी जीरो वोल्ट दिखा रहा है। इसका मतलब हमारी ic है ये बिल्कुल ही ठीक है। आप इस तरह चेक करके अपनी ic का पता लगा सकते हो कि ये ic खराब है या ठीक है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का thanks.